हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Paytm एप्लीकेशन से अपना Bank account kaise remove कर सकते हैं या फिर डिलीट कर सकते हैं। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि Paytm एप्लीकेशन में एक नया अपडेट आने के बाद Paytm एप्लीकेशन में जो फीचर है थोड़ा सा बदल गए हैं। तो आपको अगर Paytm एप्लीकेशन से अपना Bank account रिमूव करना है तो आपको एक नए फीचर के साथ जाना होगा। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हैं कि Paytm एप्लीकेशन से अपना Bank account kaise remove किया जाता है तो आप इस वीडियो को एंड तक देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा Paytm एप्लीकेशन ओपन है। आपको यहाँ पे अपने प्रोफाइल वाला आइकन पे क्लिक करना होगा जो कि आपको लेफ्ट साइड में दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे आपको वो बैंक शो करेगा जो कि आपका यहाँ पे Paytm एप्लीकेशन में ऐड होता है और यहाँ पे क्यूआर कोड भी दिखाई देगा। उसी के नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे यूपीआई आईडी दिखाएगा, ऊपर यूपीआई नंबर दिखाएगा और यहाँ पे आपका क्यूआर कोड दिखाएगा। उसी के नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे आपको ऐड Bank account के नीचे ही यहाँ पे जितने भी Bank account आपने ऐड किए होंगे यहाँ पे शो करेगा। तो अगर आप इनमें से कोई भी एक Bank account रिमूव करना चाहते हैं तो आपको सिंपली उसी बैंक पे क्लिक करना होगा। जैसा आप उस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे शो कर जाएगा आपका बैंक। यहाँ पे आप वेरीफाई कर लें कि ये आपका कौन सा बैंक है। उसके बाद अगर आप इसको रिमूव करना चाहते हैं या डिलीट करना चाहते हो यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना होगा। जैसा आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिमूव अकाउंट का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे कह रहा है कि अगर आप इसको रिमूव कर देते हैं तो यहाँ आप इससे पैसे भेज सकते हैं और ना ही आप रिसीव कर सकते हैं। तो कंफर्म करके आपको यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका एक Bank account जो है यहाँ पे रिमूव हो चुका है या फिर डिलीट हो चुका है। उसके बाद नीचे के साइड में आपको दिखाई दे रहा होगा और बैंक, अगर आप इसको भी हटाना चाहते हैं तो सेम प्रोसेस है। आप यहाँ पे जो बैंक है आपको उसी पे क्लिक करना है। जैसा आप उस पर क्लिक करेंगे तो सेम चीज़ वही आएगा जो पिछले बार मैंने आपको बताया था। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं जो आपका बैंक डिफ़ॉल्ट होगा इसी बैंक में आपका लेन देन होता है, तो वहाँ पे ग्रीन कलर का लिखा हुआ आएगा। अगर आप इसको भी रिमूव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर रिमूव वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यस पे क्लिक कर देंगे तो आपका ये Bank account भी रिमूव हो जाएगा। अब Paytm एप्लीकेशन में आपका कोई भी Bank account यहाँ पे ऐड नहीं है, इसलिए यहाँ पे कह रहा है रिएक्टिव रिएक्टिवेट यूपीआई अकाउंट। यहाँ पे एक कोई भी Bank account ऐड करने के लिए कह रहा है, तो आप चाहें तो ऐड भी कर सकते हैं या फिर अगर आप नहीं चाहते हैं तो यहाँ पे आप इसको ऐसे ही इग्नोर भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे चाहते हैं कि कोई और Bank account ऐड करना है तो आपको सिंपली ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे आपको रिएक्टिवेट यूपीआई अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसा आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा Bank account ऐड करने का ऑप्शन। जैसे कि आपको मैं ये भी दिखा देता हूँ कि अगर आप रिएक्टिवेट करना चाहते हैं अपना यूपीआई अकाउंट तो कैसे करेंगे। तो आपको सिंपली क्या करना होगा, यहाँ पे जहाँ पे आपका Bank account है वहाँ पे आपको रिएक्टिवेट यूपीआई अकाउंट पे क्लिक करके यहाँ पे आपको रिएक्टिवेट यूपीआई अकाउंट पे क्लिक करना है। जो आपका बैंक रिमूव हो चुका है आपको दोबारा वो सिलेक्ट नहीं करना है। अगर आप दोबारा से कोई और Bank account ऐड करना चाहते हैं तो आपको सिंपल यहाँ पे ऐड Bank account वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसा आप ऐड Bank account वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका कोई और बैंक हो जो कि आप Paytm एप्लीकेशन में ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड Bank account वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आप वो बैंक सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपका नंबर वेरीफाई होगा, आपका Bank account यहाँ पे देख सकते हैं ऐड हो चुका है बहुत आसानी से। यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन लिख के आ गया है। अब आपका जो पैसा का रिसीविंग होगा यानी लेन देन होगा आपका इसी बैंक से होगा। यहाँ पे देख सकते हैं लिख चुका है default bank to receive money, यहाँ पे यही Bank account आपका ऐड हो जाएगा। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चले गैस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।